क्या है रमन इफेक्ट, जिस वजह से मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस? डॉक्टर C V Raman एक भौतिकी थे। डॉक्टर C V Raman का पूरा नाम chandrasekhara venkata raman था। डॉक्टर C V Raman का जन्म तमिलनाडु में 7 नवंबर 1888 में हुआ था। C V Raman ने 1907 से 1933 के बीच उन्होंने कोलकाता के Indian Association for the Cultivation of Science में काम करते हुए physics के क्षेत्र में महत्वपूर्ण खोजें की। लेकिन इनकी सबसे महत्वपूर्ण खोज रही रमन इफेक्ट, जिसके लिए 1930 में इन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वह वैज्ञानिक क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय बन गए। वर्ष 1987 से प्रतिवर्ष 28 फरवरी को नेशनल साइंस डे यानी राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जा रहा है। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस 2024 की थीम इंडिजिनस टेक्नोलॉजी फॉर विकसित भारत है, जिसे हिंदी में विकसित भारत के लिए स्वदेशी तकनीक। इसका उद्देश्य विज्ञान के प्रति छात्रों व युवाओं को प्रेरित करना, उन्हें विज्ञान व वैज्ञानिक उपलब्धियों के महत्व के बारे बताना। रमन प्रभाव फोटोन कणों के लचीले वितरण के बारे में है। रमन प्रभाव के अनुसार जब कोई एकवर्णी प्रकाश द्रवों और ठोसों से होकर गुजरता है तो उसमें आपतित प्रकाश के साथ अत्यल्प तीव्रता का कुछ अन्य वर्णों का प्रकाश देखने में आता है। बेंजीन, टालुइन आदि द्रवों पर प्रकाश आपतित करने पर प्रकाश प्रकीर्णित हो जाता है। प्रकीर्णित प्रकाश के स्पेक्ट्रम में आपतित प्रकाश की तुलना में कुछ कम या अधिक आवृत्ति की रेखाएं प्राप्त होती है। इस प्रभाव को या घटना को ही रमन प्रभाव कहते हैं। याद रखें कि जब प्रकाश द्रव से प्रकीर्णित होता है तो अधिकांश फोटोन उसी आवृत्ति से प्रकीर्णित होते हैं जिससे वे द्रव पर आपतित होते हैं, लेकिन लगभग एक करोड़ फोटोन में से एक फोटोन ऐसा होता है जिसकी आवृत्ति प्रकीर्णन और आपतन में परिवर्तित होता है। अर्थात आपतित प्रकाश के फोटोन की आवृत्ति और प्रकीर्णित प्रकाश के फोटोन की आवृत्ति का मान भिन्न होता है। इस घटना को रमन प्रभाव कहते हैं। ये प्रभाव C V Raman और के के कृष्णन द्वारा द्रव में 1928 में खोजा गया। शुरू में रमन ने सूर्य के प्रकाश को बैंगनी फिल्टर से गुजारकर प्राप्त बैंगनी प्रकाश किरण पुंज को द्रव से गुजारा। निर्गत प्रकाश पुंज मुख्यतः तो बैंगनी रंग का ही था, परंतु इसे हरे फिल्टर से गुजारने पर इसमें बहुत कम परिमाण में हरी किरणों का अस्तित्व भी देखने में आया। रमन प्रभाव रासायनिक यौगिकों की आंतरिक संरचना समझने के लिए भी महत्वपूर्ण है। रमन ने इस प्रभाव के आधार पर समुद्री जल का नीला दिखाई देना तथा आकाश का रंग नीला दिखाई देना परिदृश्यों की सफल व्याख्या की जाती है।